टॉम हैस जेरी, टॉर्मान, एश, यू हैव तो हैलो गाइस कैसे हैं आप लोग, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़े होंगे, तो चलिए वीडियो हो सुरू करते हैं, गाइस अगर आपने अभी तग हमारे चलो को सब्सक्राइब नहीं किया हैं, तो जल्दी से कर दो और वीडियो को लाइक कर दो, गाइस इस तरह का वीडियो बहुत ही ज़्यादा वाइरल चल रहा है इस्टाग्राम रिल्स पर, अगर आप भी बना कर किसी भी सोसल मीडिया प्लेटपॉम पर अप्लोड करते हूँ, तो आपका वीडियो 100% वाइरल हो सकता है, इस पर दिखा देगा, simply plus वाइकन पर क्लिक करने है, new project पर क्लिक करने है, और guys आपको इसमें यह वाला वीडियो कार लेने, इसका लिंक आपको description मिल जाएगा, तो वहां से आप इसे डाउनलोड कर ले, वीडियो सेलेक्ट करने के बाद में या एरो वाले आइकन पर क्लिक करने है, अब आपको कुछ यह तरह का interface दिखाई देगा, यहां original पर क्लिक करने है, और यहां से नोवाइस वाला वाला ratio सेलेक्ट करने है, और आपको यह बांद कर देने, इसके बाद में आपको वीडियो क्लिक करने है, और यहां पर क्लिक करके आपको इसका ओडियो साउनल बांद कर देने, अब आपको यह वीडियो लेयर, साथ पॉइंट 30 सेकंड पर स्प्लीट कर लेने, तो यहां पर आने है, आपको साथ पॉइंट 30 सेकंड पर लेयर को तोड़ा जूम कर लेने, वीडियो क्लिक करने है, और स्प्लीट पर क्लिक करके आपको यह स्प्लीट कर लेने, तो हमारा वीडियो दो पार्ट में डिवाइड हो चुगा है वीडियो के सेकेंड वले पार्ट पर क्लिक करने है रिप्लेस पर क्लिक करने है यहां फोटो पर आने और गाइस यहां से आपको अपना फोटो सेलेक्ट कर लेना है अपने प्रेंट के साथ जो फोटो है वो मैं ए कोई भी ऐपक्स एड़ कर सकते हूं फिलाल में जीटा डाउन वाल ऐफक्स एड़ कार ले नो इसका डूरेशन आपको बड़ा लेना है तोड़ा यह राइड़ पर क्लिक करने अब आपको वीडियो के एड़ पोजिशन पर आने ब्लैक लेयर पर क्लिक करने और डिलीट पर क् कि लिख करने एक्सट्राक्ट फ्रोण वीडियो पर आने सब्सक्राइब और आपको फिर से वह वाला वीडियो एड़ कार लेने जो इस्टाटिक में रिट एक आदा या पर आपको इसमें फांल नेम एड़ कार लेना है कुछ भी स्थेस्धेस्ट में follow कर देदाऊं और okay प्लिक करने तो हमारा वीडियो ओडियोम कनवाटों पर उसी नेम से सहोग हो चुगा है या चूज भी क्लिक करने right भी क्लिक करने तो चलिए हमारा वीडियो कम्प्लीट है मैं आपको जए एक बार प्ले करके दिखा देदाऊं अश्री प्रकार आप वीडियो मना सकति हो अब आपको एक्सपर्ट करने लिए एक्सपर्टपर क्लिक करने